नमस्का दोस्तो, स्वागा थे आपका हमारे चनल P.K. गुरू जी में आज के इस वीडियो में हम इतियास से सम्मंदित कुछ पिष्णों का डिसकर करेंगे तो जिन पिष्णों की हमें हम बात करेंगे चलिए उनको देख लेते इसमें जो हमारा प्रिष्ण है कि प्रैग इतियास का अंत एवं इतियास का आरंब कभ माना जाता है इसका अंत और इतियास का प्रैरंब कभ से माना जाता है option A, जब से मानावने चलना सीखा, option B, जब से मानावने एक दूसरे से बातचीत करना सीखा, option C, जब मानावने लिखना सीखा, और option D, जब मानावने घर बना कर रहना सीखा, ठीक है, तो इसका जो सही अंसर है, वह है कि जब मानावने लिखना सीखा, तब प्रेगितिहास का अ आरम हो गया आगे बढ़ेंगे कि बीते हुए यूगों की घटनाओं के सम्मंद में जानकारी देने वाले स्रोतों को क्या कहा जाता है option A एतिहासिक स्रोत, option B भोगोलिक स्रोत, option C सामाजिक स्रोत और option D राजनैतिक स्रोत तो इसका जो सही अंसर है वा है एतिहासिक स्रोत, यानि कि जो बीते हुए यूग हैं इनकी घटनाओं के सम्मंद में जो स्रोत जानकारी हमें देते हैं हम उनको एतिहासिक स्रोत कहते हैं आगे बढ़ेंगे कि निम्न लिखित मैंसे कौन सा ग्रंत स्रोती ग्रंत का अंग नहीं माना जाता है यह हमें बताना है option A सहीता, option B ब्राम्हर, option C उपनिसद, option D पुरान इसका जो सही अंसर है वह है पुरान जो की पुरान है वह है सोती गंत का अंग नहीं माना जाते है ठीक है तो जो पुरान है सोती गंत बोलते हैं बेदों को तो बेदों का यह हैसा नहीं है ठीक है यह पुरान जो है बेदों का हैसा नहीं है पुरान जो है उत्तर बैदे के साह पुराणों में बिज्ञान, भुगोल, ब्रह्मान, बिज्ञान, भुगोल, चिकतसा, वंसावली, खनज बिज्ञान और ब्याकरण जैसे बिभिन विश्यों को सामिल किया गया ठीक है तो जो पुराण है वो है उत्तर बिदिक साहयत हैं बेदों का हिसाब नहीं है आगे बढ़ेंगे कि त्री पिटक धर्म गरंथ किस धर्म से सम्मन्दित है त्री पिटक धर्म गरंथ यह हमें बताना है कि किस धर्म से सम्मन्दित है option A जैन धर्म से, option B बौध धर्म से, option C सिख धर्म से और option D हिंदू धर्म से तो इसका जो सही आंसर है वह है बौध धर्म से धर्मगेंत जो है वह है बौध धर्म से संबन देते ग्र summand है आगे बढ़ेंगे कि तरिपिटक बौध धर्म का पुर्मखगेंत है जिसे सभी बौध संपदाय जो कि महायान थेरबाद बद्रियान सभी मानते हैं ठीके तो त्रिपटक पहले तो बहुत धर्म का महत्पूर्ण गंत है इसे सभी बहुत संबदाय मानते हैं ठीके यह बहुत धर्म का क्या है प्राचींतम धर्म गंत है ठीके यह जो है बहुत धर्म का प्राचींतम धर्म गं यह है गरंत पाली भासा में लिखा गया है और विभिन भासाओं में अनुबादित किया गया है आगे बढ़ेंगे कि मिलिन्द पन हो राजा मिलिन्द और किस बहुत बिक्चू के मद्द संबाद के रूप में है तो मिलिन्द पन हो जो है वह है राजा मिलिन्द और किस बहु कुमारिल भट तो इसका जो सही अंसर है वह है नागसेन यानि मिलिन्द पन्हों में राजा मिलिन्द और बहुत भिख्छू नागसेन के मद्द में संबाद बताया क्या है आगे बढ़ेंगे कि निम्न लिखित मैं से किसकी तुलना मैकिया बैली के प्रिंस से की जा सकती है ठीक है मैकिया बैली के प्रिंस से किसकी तुलना की जाती है तो option A है काली दास का माल विकागनी में त्रम option B है कोटिल का अजसास्त option C है बात सायन का कामसूत्र option D है तिरू बल्लूबर का तिरू कुरल तो इसका जो सही अंशर है वो है कौटल का आधसास्त, नहीं कौटल का जो आधसास्त है, उसकी तुल्न मैकिया बैलेकर प्रिंसे से की जा सकती है. आगे बढ़ेंगे कि कोटल के आयतसास्त में किस पहलू पर प्रकास डाला गया है ठीक है तो कोटल का जो गरंत है आयतसास्त इसमें किस पहलू पर प्रकास डाला गया है यह हमें बताना है आप्शन A आर्थक जीवन आप्शन B राजनीतिक नीतिया option C, धार्मिक जीवन और option D, सामाजिक जीवन तो इसका जो सही अंसर है वो है राजनीतिक नीतियां ठीके? तो जो kwatu Royal का आई सास्त है इसमें राजनीतिक नीतियों के बारे में बताया गया है नाम ही भले इसका आई सास्त है लेकिन इसका आई सास्ते कोई सम्मंद नहीं है इसका सम्मंद है राजनेतिक नेतियों से आगे बढ़ेंगे कि जियो ग्राफिका की रचना किस ने की थी ठीक है जियो ग्राफिका ग्रंथ है इसकी रचना किस ने की थी ए हमें बताना है ओप्सन ए हेरो डोटस ओप्सन बी मेगस्तनीज ओप्सन सी एस् इसका जो सही अंसर है वह है एस्ट्रेवो यानि जियोग्राफ का जो ग्रंथ है इसकी रचना की थी एस्ट्रेवो ने आगे बढ़ते हैं तो इसके बारे में कुछ अतरक्त जानकारी है जो कि एस्ट्रेवो क्या है यह यह इनानी भूगोल बैत्ता और इत्यासकार था ठीक है इस्ट्रेवो का जन में एसिया माइनर के अमासिया इस्थान में ईशा से लगबग 63 बास पूर हुआ था और इस्ट्रेवो ने अनेक यात्राएं की थी इनकी मित्तू 19.20 में रोम में हुई थी ठीक है इस्ट्रेवो का 17 खंडों में लिखा हुआ जियोग्राफ का पूरेशिया तथा अफ्रीका के भूगोल से सम्मनेत महत्पूर्ण ग्रंथ है आगे बढ़ेंगे कि पिलिनी की पुस्ता का क्या नाम है ठीक हमें बताना है कि पिलिनी की पुsता का क्या नाम है? option a history option b naturalis historia option c geographia और option d geografi इसका जो सही अंसर है वह है naturalis historia यानि option number b इसका सही अंसर है पिलिनिक की जो पुस्तक है उसका नाम है naturalis historia आगे बढ़ेंगे कि περιplus of erytherians c ठीक है पुस्तक का नाम है पेरी पिलस ओफ इरी थियन सी की रचना किस ने की आप्शन A हेरोडोटस ने आप्शन B मेगस्तिनीज ने आप्शन C स्ट्रेवो ने और आप्शन D अग्यात इउनानी लेखक ने तो इसका जो सही अंसर है वह है अग्यात इउनानी लेखक ने जो पेरी पिलस ओफ इरीथियन सी पुस्तक है इसकी रचना एक अग्यात इउनानी लेखक ने की थी ठेंक्यू दोस्तू इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल